हाँ देखिए, शुरुआत करते हैं हम लोग आज चैप्टर 3 विचरण पार्ट 3। ये हम लोग का पार्ट 3 होगा। पार्ट 1 1 to 12 है, पार्ट 2 13 to 21 है और पार्ट 3 देखिए 22 में इसको आप लोग क्वेश्चन नंबर 5 की तरह कर लीजिए, क्वेश्चन नंबर 3 अपने से कीजिए। क्वेश्चन नंबर 4 में बताने जा रहा हूँ, 24, क्वेश्चन नंबर 24 में दिया हुआ है कि यदि x plus y z plus 1 by z के अनुसार, यानी कि x plus y is proportional to z plus 1 by z and x minus y is proportional to z minus 1 by z, अगर ऐसा है के अनुसार परिणमित होते हैं तो z और y में संबंध स्थापित करो। Z और y में संबंध। चलिए शुरुआत करते हैं। X plus y बराबर का निशान लगाएंगे हम ना, बराबर k1 कर दें, z plus 1 by z, ठीक है, और समीकरण नंबर 1 कर दें और यहाँ पर x minus y बराबर k2 z minus 1 by z, ये इक्वेशन नंबर 2 कर दें इसको। अब कह रहा है कि x बराबर 3 y बराबर, अच्छा x y और z का मान दिया हुआ है, x का मान 3, y का मान 1, z का मान 2, ये दिया हुआ है। तो इसमें मान रखें, ये सब मान जब रखेंगे ना तो k1 और इसमें मान रखेंगे तो k2 का मान निकल जाएगा। तो चलिए x का मान 3 प्लस y का मान 1 बराबर k1, z का मान 2, 2 प्लस 1 बाई 2, इसे ये हो जाएगा 4, इधर हो जाएगा 2 2 4 5, 5/2 k1। This implies k1 बराबर 8/5, ठीक है ना। जब k1 का मान इसमें रख देंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए x plus y बराबर 8/5 z plus 1 by z।
समीकरण नंबर 3। इधर क्या हो जाएगा देखिए, इसमें जब मान रखेंगे x का तो 3 - 1 equals k2, 2 - 1/2, तो ये हो गया 2 बराबर 2 दूना 4, 4 में से घट जाएगा 3/2 k2, this implies 4/3, k2 बराबर 4/3। मान रख देंगे तो हमको मिल जाएगा x minus Y बराबर 4/3 z minus 1/z 4। अब हमको संबंध निकालना है z और y में, यानी कि x को गायब करना है। तो इस समीकरण को इस समीकरण को अगर हम घटा दें, इसमें से इसको घटा दें, इसको घटा दें तो x x cut जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे 3 - 4 से, तो x इसमें से इसको घटाएंगे ना तो x तो कट जाएगा, लेकिन y plus Y हो जाएगा, यानी कि 2y बराबर इधर 8/5 माइनस 4/3 z हो जाएगा प्लस 8/5 माइनस, इसमें से इसको घटाएंगे तो माइनस और ये वाला हो जाएगा प्लस, ये प्लस हो जाएगा 8/5 माइनस 4 बटा प्लस 4/3 1/z। तो ये हो जाएगा 2y बराबर 3/24 और 5 को 20 4, 4/15 z plus 3/24 4 5 20 44, 44/15 1/z। ठीक है, तो दो का भाग कर दें तो इधर हमको मिल जाएगा y बराबर 2z बटे 15 प्लस 22 बटे 15 z। देखिए 15z का हम इधर गुणा कर देंगे, 15z लघुत्तम लेंगे तो या तो z square हो जाएगा और इधर हो जाएगा क्या 15yz बराबर यहाँ पे देखिए 2z square और प्लस 22, ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है x square plus y square, x square plus y square x y के अनुक्रमानुपाती है, तो सिद्ध करो कि x minus Y किसके साथ अनुक्रमानुपाती है, 1 by x minus 1 by y के साथ अनुक्रमानुपाती, प्रतिलोमानुपाती है, सॉरी कहने का मतलब ये x minus Y प्रतिलोमानुपाती 1 by 1 by x minus 1 by y, इस तरह से, यानी कि x minus y into 1 by x minus 1 by y बराबर कोई कांस्टेंट आना चाहिए, ये आना चाहिए, ठीक है ना। यानी कि हम इसका और इसका गुणा करें तो वो हमको इधर कांस्टेंट मिल जाए, कोई नियत संख्या मिल जाए। तो चलिए देखते हैं, यहां से हमको क्या मिलेगा, x square plus y square बराबर m x y, ठीक है। तो x minus, देखिए x minus Y का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, x square plus y square minus 2xy। अच्छा देखिए x square plus y square का मान कितना है, m x Y है ना, माइनस 2xy। X y common ले लें, सॉरी m minus 2, ये है x minus Y का होल स्क्वायर बराबर इतना है। अच्छा चलिए, ये अब हमको क्या करना है ना, ये निकालना x minus y 1 by x minus 1 by y बराबर क्या होगा, देखिए ये हो जाएगा x minus y into y minus x बटे में एक्स वाई, या ऐसा कर दें माइनस कॉमन ले लें यहाँ से, तो ये हो जाएगा x minus Y का होल स्क्वायर बटे में एक्स वाई।
एक चीज यहाँ पे ऐसे कर दें, this implies x minus y का होल स्क्वायर बटे में xy बराबर m minus 2, ये इक्वेशन नंबर 1। तो अब ये देखिए x minus Y का होल स्क्वायर बटे में xy बराबर क्या है m minus 2 बराबर क्या है m minus 2, minus पहले से है तो क्या हो जाएगा 2 माइनस m, ठीक है। तो ये हो जाएगा x minus y 1 by x minus 1 by y, तो इतना हो गया ना। तो अब ये बराबर है हमारा यहाँ पर 2 माइनस m है, तो ये क्या हो जाएगा x minus Y बराबर 2 माइनस m बटे में 1 by x minus 1 by y, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा x minus Y अनुक्रमण पते व्युत्क्रमण पते 1 by 1 by x minus 1 by y, सिद्ध हो गया। थोड़ा सा इसमें ट्रिकी सब है, थोड़ा सा ध्यान देना होगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 26 थोड़ा सा थियोरेटिकल है। एक वृत्त शंकु का आयतन, एक वृत्ताकार शंकु का आयतन आधार की त्रिज्या के वर्ग के अनुलोमानुपाती, जबकि उसके ऊंचाई अचर है और ऊंचाई का अनुलोमानुपाती है जब आधार अचर है। कहने का मतलब ये कह रहा है कि यदि आयतन भी हो तो v अनुक्रमानुपाती r square, यहाँ पर h अचर है, ठीक है, और v अनुक्रमानुपाती h है, यहाँ पर r अचर है, है ना। इन दोनों को मिला देंगे तो क्या मिलेगा आपको, v is proportional to r square h या v बराबर m r square h हो गया। अब हमको m का मान निकालना है तो हमको v r h का मान चाहिए। तो यदि उसका आयतन 66 घन सेंटीमीटर जब ऊंचाई 7 और आधार की त्रिज्या 3 दिया हुआ है, तो v 66 बराबर m आधार की त्रिज्या 3, 3 का वर्ग और ऊंचाई 7 है, तो 3 3 9, 9 7 63, तो 66/63 बराबर यम 21, यानी कि m बराबर हो गया, this implies, यही इसी में कर रहे हैं, this implies m बराबर 22/21। तो m बराबर इतना हो गया, तो v बराबर क्या हो गया, this implies v बराबर 22/21 r square h। ये आप ये चीज ध्यान देंगे ना, तो ये शंकु का फॉर्मूला है, ये शंकु का फॉर्मूला है। कैसे देखिए, v बराबर 22/21 दिया है ना, तो इसको हम 21 को ऐसे करें, 1/3 इंटू 22/7 into r square into h है ना, 7 7 1 21, यानी कि हो गया 1/3, ये हो जाता पाई are square h, ठीक है ना। यानी कि हम लोग का जो मान निकला है वो बिल्कुल सही है। तो ये V R H में रिलेशन हो गया। अब क्या कह रहा है, अब ये हमारा इक्वेशन नंबर 1 कह रहा है कि उस शंकु की ऊंचाई क्या होगी जिसके आधार की त्रिज्या 7 और आयतन 770 है। ऊंचाई दिया हुआ है, आयतन दिया हुआ है, तो त्रिज्या पूछ रहा है, तो मान रख देते हैं। जब v बराबर 770, h बराबर h बराबर क्वेश्चन मार्क और r बराबर 7 सेंटीमीटर, ठीक है। तो मान रख दें, तो ये हो गया 770 बराबर 22/21 गुणे 7 का वर्ग गुणे h, तो ये हो जाएगा 770 गुणे 21 और बटे में 22 गुणे 7 गुणे 7 ऐसे कर दें और बराबर h। तो 7 से काट देंगे 110, 11 से इसको काट देंगे 11 दूना 22 और 11 दाम 110, ये हो गया। और ये 7 से इसको काट दें, अभी ये this implies h बराबर 15 सेंटीमीटर में इसे में दिया है क्या, हाँ सेंटीमीटर, ये सेंटीमीटर क्यूब होगा। यहाँ पर देखिए हम आयतन नहीं लिख पाए हैं, ऐसा ये हो गया, एक तो ये निकल गया। अब कह रहा है सेकंड कंडीशन कह रहा है कि यदि आयतन, यदि v बराबर 12 सही 3/8 बराबर 96 99/8 सेंटीमीटर क्यूब है, ऊंचाई h बराबर 5 सही 1/4 यानी 21/4 सेंटीमीटर है, तो r बराबर क्वेश्चन मार्क। तो मान रखते हैं इसी में एक में ही, तो ये हो गया 99/8 बराबर बराबर 22/21 गुणे are square गुणे h का मान 21/4। ठीक है, तो ये 21 से तो ये 21 कट गया, 2 11, तो are square बराबर क्या होगा देखिए, 2 ऊपर 11 नीचे, 99 गुणे 2 बटे में 8, 11 99 4, are square बराबर 9/4, आर बराबर 3/2 सेंटीमीटर। तो एक तो आंसर ये हो गया और एक आंसर ये, एच बराबर 15 सेंटीमीटर और आर बराबर 3/2 सेंटीमीटर। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर 27 में दिया हुआ है कि a plus b is directly proportional to c plus 1 by c. This implies a plus b बराबर m c plus 1 by c, समीकरण नंबर 1। इधर क्या है, a minus b is directly proportional to c minus 1 by c. This implies a minus b बराबर n c minus 1 by c, समीकरण नंबर 2। तो क्या निकालना है, प्रूफ करना है, प्रूफ करना है। तो देखिए इसमें a square minus b square है, a square minus b square कब आएगा, जब इसका इसमें गुणा कर दें। तो देखिए ऐसे करेंगे, a plus b a minus b, यहाँ तो a square minus b square हमको मिल जाएगा। A plus B का मान क्या है, m m c plus 1 by c गुणे n c minus 1 by c। तो इधर तो हो गया a square minus b square m n, और ये भी वर्गांतर विधि से इस तरह से हो जाएगा ऐसा, या m n c power 4 c power 4 minus 1 बटे में सी स्क्वायर। इधर है a square minus b square, इधर ला दें तो c square a square minus b square बराबर m n c power 4 minus 1। अब ये देखिए कांस्टेंट है, एम एन कांस्टेंट है, ये बराबर है, तो कांस्टेंट और बराबर का निशान जब हटाएंगे तो अनुक्रमानुपात पता लग जाएगा। क्या हो जाएगा देखिए, c square a square minus b square अनुक्रमानुपाते c power 4 minus 1। क्या प्रूफ करना था? अच्छा यही प्रूफ करना है, यही प्रूफ करना है। ये देखिए इंपॉर्टेंट सवाल सिद्ध, ये इंपॉर्टेंट भी है, यूपी बोर्ड में आया हुआ है, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 31। 31 में दिया है कि यदि एक्स वाई जेड तीन राशियां इस प्रकार हैं कि वाई डब्ल्यू का प्रतिलोमा, वाई जो है डब्ल्यू का, वाई प्रतिलोमानुपाती है, यानी कि W is proportional to 1 by y या W बराबर m बटे y, पॉज करो, या y बराबर m by W। और क्या कह रहा है, और z x y के साथ विचरित होता है, z is proportional to x y या z बराबर n x y। तो किसमें, तो हमको दिखाना है कि x z w के साथ विचरित होता है, यानी इसमें से हमको y को गायब करना है। तो y का मान रख दें, y का मान रख दें तो क्या हो जाएगा, देखिए z बराबर हो जाएगा एन एक्स गुणे m बटे w। तो w को इधर कर दें तो z w बराबर m n x या x क्या कह रहे हैं, तो x ZW के साथ विचरित होता है, ठीक तो है, हो गया। तब ये कांस्टेंट है ना, ये कांस्टेंट हो गया, ये बराबर है, तो कांस्टेंट और बराबर को हटाएंगे तो अनुक्रमानुपाती का निशान लगेगा, यानी कि ZW is proportional to x, सिद्ध। ठीक। हाँ देखिए इसमें ये बताना भूल गए थे हम, क्वेश्चन नंबर 28 को अपने से करिए, 29 को क्वेश्चन नंबर 19 की तरह करना है और क्वेश्चन नंबर 30 को क्वेश्चन नंबर 17 की तरह करना है। 31 हम लोग किए, तो अब उसके बाद 32, क्वेश्चन नंबर 32 है, चलो क्वेश्चन नंबर 32 में देखिए दिया है कि एक्स वाई अनुक्रमानुपाते, एक्स वाई अनुक्रमानुपाते x square plus y square, तो एक्स वाई बराबर क्या हो जाएगा, m x square plus y square, ठीक है ना। एक्स बराबर कितना है 3, वाई बराबर कितना है 4, तो क्या हो जाएगा देखिए 3 गुणे 4 बराबर m 3 square plus 4 square, ये तो हो जाएगा 12, ये हो जाएगा 3 3 9 16 25 25, m बराबर कितना हो जाएगा 12/25, मान रख दें इसमें, तो एक्स वाई बराबर 12/25 x square plus y square, या 25 को इधर गुणा कर दें तो 25 एक्स वाई बराबर 12 x square plus y square, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 33 है, यदि y ऐसी दो राशियों की योग का परिणमन करता है जिनमें से एक x के अनुसार और दूसरी 1/x के अनुसार परिणमित होता है। अगर कहीं y को हम मान ले y बराबर u plus v, जहां माना इतना, जहां u proportional to x and v proportional to 1/x, यानी कि u बराबर तो mx हो जाएगा और v बराबर n by x हो जाएगा।
ठीक है, तो y क्या हो गया, y बराबर हो जाएगा mx plus n by x। अब देखिए m और n का मान निकालना है तो हमको दो समीकरण चाहिए, है ना। तो पहला क्या है, जब x बराबर कितना दिया है, x बराबर 6, x बराबर 4, y बराबर 6, तो देखिए क्या हो जाएगा, 6 बराबर यहाँ पर 4m plus 4 by n, ऐसे रहने दें, तो ऐसे कर दें बराबर 6। समीकरण नंबर 1 तो यहाँ कर दें, इसको 2 2, इसको 2। और जब x बराबर 3 और y बराबर 10/3, तब क्या है, y का मान 10/3 बराबर यहाँ हो जाएगा 3m plus n बटा 3। यहाँ पर गलती हुआ हमसे, n बटा 4 ये होगा, तो अब थोड़ा सा गलती हो गया, हम उल्टा लिख दिए थे ना, तो अब ये हो जाएगा 416 m plus n बराबर 24, ये इक्वेशन होगा। ठीक है, और जब x बराबर 3 तो y बराबर 10/3 है, तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, देखिए y की जगह 10/3 बराबर m, x का मान 3 तो 3m और n बटा 3, 3m plus n बटा 3, तो 3 3 के 9 इधर हो जाएगा 3, देखिए लघुत्तम 3 3 कट जाएगा, तो 10 बराबर 9m plus n, है ना। इसको हम 10 को इधर लिख दे रहे हैं, समीकरण नंबर 2। घटाएंगे 3 ना, 2 माइनस 3 से क्या हो जाएगा, देखिए घटाएंगे तो ये यानी n cut जाएगा, 16 में से 9 गया 7, तो 7m बराबर 24 में से 10 गया तो 14, this implies m बराबर 2 हो गया। M का मान समीकरण नंबर 3 में रखने पर, m का मान समीकरण 3 में रखने पर, तो 9 गुणे 2 प्लस n बराबर 10, 18, हाँ n का मान ऋणात्मक आ रहा है, चलिए कोई बात नहीं, तो n बराबर हो जाएगा -8। ठीक है, m और n का मान हम इसमें रख दें, this implies y बराबर m का मान 2, 2x plus n का मान -8 बटे में x। क्या करना है, जब x का मान 3 तो y का मान ज्ञात करो। ठीक है, जब x बराबर 3 तो y बराबर क्या हो जाएगा, देखिए 2 गुणे 3 प्लस -8 बटे में 3, 2 3 6 है ना, 2 3 6, 6 3 18, 18 माइनस 8 बटे में 3 यानी कि 10 बटा 3, 33। करो। ये देखिए यहाँ पे मिस्टेक हुआ है, यहाँ पे x बराबर 3 हम लिए हैं, x बराबर 1 1 1, तो y बराबर कितना हो जाएगा 2 माइनस 8 यानी कि y बराबर -6। ठीक।